अलो एव्रीवन वेलकम् टू टेस्ट कुज्ड में आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में हम देखने वाले हैं धातु यसी को घ्र panel करने है यसे क्ली थातु काकी बहुतिक गुन्गे का युझी थीक है उस्से क्रिया कर स्कूरों को पत्ता है जो हम लोग इने सक्रियता की श्रेणी देखी थी ठीक है जो एक्टिविटी जो सीरीज देखा था हमने ठीक है एक्टिव एलिमेंट्स के शीरीज तो जो लीथियम पोटेशियम सोडियम ये सब जो देख रहे हैं वो highly reactive है बहुत ज़्यादा क्रिया शील है ठीक है तो ये इत इनको डुबा कर रहना होता है अगर आप नॉर्मली इसको हात में ऐसे रखे सोडियम को ही ठीक है तो वह oxygen से मतलब हमारे एर में तो क्या उपस्थित है ठीक है वायू में उपस्थित oxygen से react करके reaction कर लेती है ठीक है तो जो हमारा sodium ठीक है इसको आप react करेंगे oxygen के साथ तो आपका क्या बनेगा Na2O ठीक है अब आपको oxygen दो लेना है तो यहाँ पर 4 sodium आपको लेना पड़ेगा तो आपका क्या oxide बना ठीक है यह equation आप balance कर लीजे पहले आपको बनाना है oxide बना लीजे उसका ठीक है उसके बाद आप equation balance कर सकते हैं ठीक है तो जो sodium है वो oxygen के साथ react करके sodium का oxide बना देता है clear और इसी अगर हम लोग अगर हम इसी जो oxide है हमारा sodium का इसको अगर हम react करते हैं H2O के साथ ठीक है plus H2O इसको जल के साथ react करने पर यह क्या बनाएगा जब किसी विधातू के oxide को जल के साथ react करने पर वो क्या बना रहा है sodium hydroxide एक छार का निर्माण कर रहा है NaOH ठीक है तो hydrogen दो है oxygen भी दो है sodium भी दो है तो हम यहाँ पे लगा देंगे twice of NaOH तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि जितने भी धातूए हैं ठीक है वो oxygen की उपस्तिती में क्या बना रहे हैं वो बना रहे हैं sodium के oxide फिर उसी sour sodium के oxide को हमने जल के साथ क्रिया किया तो वो क्या बना देता है वो बना देता है sodium hydroxide ठीक है अब हम बात करते हैं अब हम बात करते हैं magnesium की ठीक है magnesium क्या होता है magnesium के फीते को अगर आप oxygen की उपस्तिती में उसका दहन करेंगे उसको जलाएंगे ठीक है तो सबसे पहले इसके लिए आपको क्या करना है आपको देखना पड़ेगा कि जो magnesium है उसमें कुछ परत सफेद परत तो नहीं जमी हुई है अगर वो जमी हुई है तो वो क्या है magnesium है आपको पता है बहुत highly reactive है तो वो क्या करता है oxygen जो वायो में पस्तित oxygen है उसके साथ react करके oxide बना लेता है और वो सफेद परत उसमें जम जाती है अगर आपको उसको हटाना है तो उसको magnesium है ठीक है वो oxygen की उपस्तिती में जलता है और ये बनाएगा MgO magnesium oxide ये दो हम molecule से oxygen के तो यहां भी हमें दो लगाना पड़ेगा clear तो ये है अगर magnesium अगर oxygen की उपस्तिती में दहन होता है तो क्या react करता है ठीक है अब ये जो magnesium oxide की प्रकृती है ये अमली है या छारी ठीक है तो इसके लिए हम कुछ और फिर देखते हैं जिंक है और aluminium है ये oxygen की उपस्तिती में क्या बनाते है ठीक है तो चलिए देखते हैं जो zinc है वो क्या बना रहे है zinc plus O2 तो ये बनाएगा zinc oxide oxygen दो है तो दो zinc लेना पड़ेगा ठीक है वहीं अगर हम बात करें कि aluminium बनाना है हम लोगों को तो ये क्या बनाता है Al2O3 aluminium के oxide बनाएगा ये ठीक है aluminium यहाँ पर 2 है oxygen 3 है तो यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर हम लोगों को अगर आपको चाहिए यहाँ पर ये 2 oxygen है यहाँ पर 3 oxygen बन रहा है ठीक है तो आप क्या करेंगे यहाँ पर 3 oxygen कर दीजिए और ये क्या है आपका ये आपका 2 aluminium है ठीक है अगर 2 aluminium है यहाँ पर तो आप उसको फिर वहाँ पर हम 4 aluminium कर देते हैं यहाँ पर 4 aluminium कर देते हैं तो ये 2 हो जाएगा 2Al2O3 ठीक है इस तरह से आप देख रहे हो डिफरेंट धातू है ये sodium ये आपका magnesium ये zinc ये aluminium ये oxygen के साथ वायू में दहन करने पर हमको क्या मिलता है जो धातूए है धातूओं की oxide मिलती है ठीक है तो जितनी भी धातूए है ठी oxide की जो प्रकृति होती है वो क्या होती है तो जितने भी धातूँ है उनके oxide की अगर प्रकृति की हम बात करें तो उनकी प्रकृति हमेशा छारी हमें देखने को मिलती है ठीक है चल ये इसको एक समझते हैं कि एक्जांपल से जैसे कि Al2O3 है जैसे कि ये जो Al2O3 मिला है आप लोगों को ये अगर HCl के साथ react करेगा ठीक है ये छारी प्रकृति का है ठीक है छारी प्रकृति का है तो क्या होगा ये HCl के साथ react करके AlCl3 प्लस H2O बनाएगा अब हम बैलेंस को इक्वेशन को बैलेंस करते हैं इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर दो अलुमीनियम है तो यहाँ पर भी दो अलुमीनियम डालना पड़ेगा क्लोरीन यहाँ पर 3 है यह भी 3 होना चीए तो यहाँ पर 6 of HCl हो जाएगा और यहाँ पर 3 of H2O तकी 3 to the 6 ठीक है ऑक्सिजन देखिए 3 ऑक्सिजन है यहाँ भी 3 ऑक्सिजन है तो यह हो गया आपका इक्वेशन बैलेंस तो यह क्या है आपका कि जब ऑक्साइड है जो धातू के ऑक्साइड है वो अमल से क्रिया करके क्या बनाते हैं लवन कथा जल बना रहे हैं उसी तरह से जो ऑक्साइड है वो अगर छार के साथ क्रिया करेंगे तो क्या बनाएंगे यही जो ऑक्साइड है यह छार के साथ क् पोडियम बना लेता है किरो चारी प्रकृतिक होते हैं ठीक है और जो जिंक औक साइड है यह दोनों उभय धर्मी है इसी लिए वह अम लके साथ भी और चार के साथ दोनों के साथ क्रिया करके उबहधर मी मतलब दोनों गुड रखता है तो अमलक के साथ भी और छार के साथ क्रिया करके लवन और जल बनाता है मैंने अमलक के साथ बना दिया है आप लोगों को छार के साथ बना के equation balance करना है ये clear हुआ धातूओं को वायू में दहन करने पर क्या होता है तो धातूओं को वायू में दहन करने पर धातूओं के oxide बन जाते हैं और कुछ नहीं ठीक है चलिए इसको रख करते हैं अब देखते हैं कुछ questions जो दिये हुए है ठीक है तो क्या question दिया हुआ है question कुछ इस तरह से है कि हवा में खुले छोलने पर भी धातूओं की चमक ठीक है कम क्यों हो जाती है तो कम इसलिए हो जाती है कि आपको पता है कि वो क्या करते हैं वो oxygen में वायू में उपस्थित oxygen के साथ react कर लेते हैं oxygen के साथ react करने के बाद वो एक oxide कर निर्मान करते हैं और यह जो oxide है वो उनकी परत पर जम जाता है इसलिए उनकी चमक कम हो जाती है फिर question है कि सोना और platinum का उपयोग गहने बनाने में क्यों किया जाता है क्योंकि आप देख पारे हैं जो सोना है सिल्वर है ठीक है सिल्वर सोना प्लैटीनियम यह तीनों को यह आप देखेंगे तो इनका उपयोग हम ornaments में आभूशन बनाने में करते हैं क्योंकि बहुत कम अभी क्रिया शिल है और यह बहुत कम क्रिया करते हैं तो यह वायू की उपस्थिती में भी किसी से क्रिया नहीं करेंगे ठीक है और क्या होगा जो हमारे आभूशन है वो जमकते रहेंगे फिर हम देखते हैं कि जो lead, magnesium और aluminium धात्यों की oxygen अभी क्रिया का समीकरण लिखने को कहा गया है तो चलिए लिखते हैं lead का तो PB प्लस O2 तो यह क्या बनेगा PBO ठीक है oxygen 2 है तो 2 डालना पड़ेगा हमें और यह lead यहाँ पर 2 कर देते हैं ठीक है lead के बाद किसका वो लग रहा है magnesium का तो magnesium प्लस oxide ओ oxygen के साथ react करके यह MgO बनाएगा तो यह oxygen 2 है तो 2 MgO करना पड़ेगा और यहाँ पर यह हो गया 2 Mg प्लस O2 फिर किसको बोला गया है फिर आपको aluminium के लिए बोला गया है aluminium प्लस O2 चलिए देखते हैं क्या बनाता है यह बनाता है AL2 और O3 ठीक है तो same वही reaction है आपको क्या पढ़ना करेगा 4 aluminium तो 2 2 4 हो जाएगा यह 6 हो गया यहाँ पर 3 ठीक है इस तरह से जो question में आपसे बोला गया है कि lead का magnesium का और aluminium का आपको oxide बताना है तो यह तीनों ही oxide आपके सामने है clear चलिए अब देखते हैं कि क्या होता है जब धातुएं है वो जल से क्रिया करती है धातु को जल से क्रिया करने पर ठीक है तो जो धातुएं हैं आपकी lithium, sodium, potassium, magnesium जो जितनी भी धातुएं हैं वो जल से क्रिया करने पर hydroxides का निर्मान करती है hydroxide बनाती है ठीक है और क्या करती है साथी साथ धात्रिक hydroxide बनाने के साथ hydrogen gas को अत्यधिक मात्रा में उश्मा उत्पन करती है और ये क्या है एक उश्मा छेपी अभिक्रिया है ठीक है चलिए कुछ example लेते हैं धातुएं के जैसे की है Na plus H2O ठीक है तो ये क्या बनाएगा NaOH अब oxygen hydrogen 2 है तो oxygen को भी 2 करना पड़ेगा आप लोगों को ठीक है तो और sodium को भी आपको 2 करना पड़ेगा तो सामने में एक और आपको 2 sodium और 2 H2O ले लीजिए और NaOH के कितने बनेंगे दो molecules बन गए ठीक है और ये hydrogen gas को release करता है ठीक है तो जो sodium है वो जल के साथ क्रिया करने पर हाइड्रोकसाइड का निर्मान करता है और क्या करता है hydrogen gas मुक्त करता है यहां एक उश्मा छेपी अभिक्रिया है ठीक है इसके बात करेंगे हम magnesium की magnesium बहुत ही कम अभी क्रिया शिल्धातु थंडे जल के साथ क्या करता है बहुत मंद भी क्रिया करता है ठीक है लेकिन अगर आप इसको थोड़ा गरम कर दें जो पानी है वो थोड़ा गरम हो जाए ठीक है यह जो magnesium है आपका magnesium को अगर आप H2O के साथ थोड़ा गरम हो तो यह भी बनाएगा magnesium hydroxide MgOH का whole twice प्लस ही क्या करेगा hydrogen gas को मुक्त करेगा रिलीस कर देगा ठीक है चलिए जो aluminium zinc और लोहा है जो aluminium zinc और लोहा है यह ना ही गरम जल के साथ और ना ही थंडे जल के साथ वो क्रिया करती है लेकिन अगर यह इसमें हम लोग इसको जल वाश्प के साथ अगर क्रिया करवाते हैं तो क्या होगा यह जरूर react करते हैं और क्या वनाएंगे आपके लिए आपके लिए वनाएंगे उसके oxides बनाते हैं धातू oxide का निर्मान करते हैं जैसे कि बात करें aluminium की यह S का मतलब होता है कि वो solid state में है जो H2O है यह G मतलब आप उसको भाब के रूप में प्रोवाइड कर रहे हैं गैसियस form में प्रोवाइड कर रहे हैं ठीक है यह क्या बनाएगा Al2O3 plus hydrogen gas यहां से आपका क्या होगा release हो जाएगा ठीक है क्लियर अब हम देखते हैं aluminium हम लोगों ने देख लिया अब हम देखते हैं जो iron है वो जल वाश्प के साथ क्रिया करेगा तो वो भी सेम ऐसा ही बनाएगा Fe2O3 और hydrogen gas release करेगा ठीक है तो जो तामबा चांदियर सोना आधी धातुए है वो जल के साथ अभी क्रिया नहीं करती है यह जो कि आप हमारे लिए बहुत beneficial होता है सोचिए हम सब उसके अभूशन पहनते हैं अगर वो जल से reactive होती तो oxides बनाती और बहुत जल्दी उनके चमक जो है वो खतम हो जाता clear चलिए अब देखते है next जब क्या होता है जब धातुए अमलों से अभी क्रिया करती है तो हमें देखना है कि जो धातुए है अमलों से ख्रिया करने पर ठीक है चलिए देखते हैं जब धातुए अमलों से ख्रिया करती है तो क्या बनाएंगी पहले हमने वायू क्यों पस्थी नहीं मतलब ऑक्सिजन से रियक्ट किया फिर जल से किया अब हम कर रहे हैं अमलों से क्रिया करने पर वो क्या बनाएंगी तो धातु ये जब भी अमलक के साथ क्रिया करती है तो संगत लवण प्लस क्या बनाती है संगत लवण के साथ वो बनाती है जल या फिर हाइड्रोजन गैस सौरी मुक्त करती है चलिए देखते है मैंगनीशन धातु अगर HCl के साथ क्रिया करे तो ये क्या बनाएगा MgCl2 ठीक है प्लस हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा ये ठीक है तो हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा ये यहाँ पे आपको दो करना पड़ेगा वही जिंक भी ऐसा ये करेगा ठीक है ये क्या बना देगा ZnCl2 plus hydrogen gas release हो जाएगा तो जो अमला है वो जब भी जो धातुए है जब भी अमला के साथ अभी क्रिया करती है तो लवन और hydrogen gas को मुक्त करती है यह आपको हमेशा याद रखना है ठीक है जो कम क्रियाशल धातुए है सोना, यह जो सोना, सिल्वर, प्लेटिनियम करती है यह जो सोना और प्लेटिनियम धातुए है ठीक है सोना और प्लेटिनियम धातुए है यह सिर्फ और सिर्फ अमल राज के साथ अभी क्रिया करती है सोना एंड प्लेटिनियम जो भी है ठीक है वो सिर्फ अमल राज के साथ अभी क्रिया करती है तो अमलराज क्या है आप कैसे बनाएंगे एक्वारेजिया बोलते हैं इसको तो अगर सांद्र HCl का 3 रेशियो HCl हो लेंगे प्लस 1 रेशियो हम HNO3 का लेंगे नाइट्रिक एसिट का ठीक है तो इसकी 13 कॉंटिटी मतलग 3 रेशियो 1 जो रहेगा Hcl का 3 और HNO3 का 1 इस तरह से जो बना जो सॉलूशन होगा ठीक है ये दोनों ही क्या है facult simulated है, sand रहें ठीक है इस तरह से बना जो सॉलूशन होगा वही क्या कहराता है वही अमलराज या एक्वारिजिया कहलाता है और जो sona और जो sona और platinium है वो सिर्फ और सिर्फ अमल राज के साथ ही रियक्ट करती है चलिए हम कुछ कोशन्स आपकी सॉल करते हैं जो की गीवन है चलिए देखते हैं क्या है कोशन्स समीकरन लिखना है आपको अगर जल के साथ रियक्ट करेगा तो क्या होगा आपको पता है हाइड्रोकसाइड बनाएगा ठीक है तो पहला कोशन्स दिया है कि कैलेशियम को अगर आप जल के साथ रियक्ट करेंगे तो क्या होगा कैलेशियम हाइड्रोकसाइड का ये निर्माण करता है ठीक है, प्लस हाइड्रोजन गैस ये रिलीज करता है, तो ये क्या हो गया, ये आपका equation, ठीक है, नेक्स मोशन बोला है कि लोहे की जल्व आश्प के साथ अभी क्रिया होगी, तो क्या होगा, ठीक है, हम लोग ने अलुमीनियम के साथ देखा था, चलिए आइरन के साथ भी द ये क्या बनाएगा, Fe2O3 प्लस क्या होगा, हाइड्रोजन गैस को रिलीज करेगा, ठीक है, Fe2O3 बना रहा है, इसका मतलब आपको आइरन के दो मॉलेक्यूल्स चाहिए, ठीक है, तो दो लए लीजिए, और ये तीन, H2O, ठीक है, और equation आपका balance हो जाएगा, यहाँ पे आप क्या ले लेजे, 3O, H2, clear, चलिए, अब देखें, next question क्या है, aluminium धातु को तनू हाइड्रोग्लोरिक अमल की साथ अभिक्रिया करने के पश्यार कौन सी कैस बनती है, अभिक्रिया का समिकरन लिखिए, ठीक है, तो ये मैंने जब आपको aluminium का हाइड्रोग्लोरिक एसिट के साथ चलिए, बना लेते हैं इसको भी, aluminium plus HCl, तो ये क्या बनेगा, AlCl3, प्लस क्या होगा, कौन सी gas release होगी, hydrogen gas release होगी, equation को balance करते हैं, ये 3 chlorine है, ठीक है, तो यहाँ पे 3 ले ले लेते हैं, 3 hydrogen है, तो क्या कर सकते हैं आपे, ये आपका hydrogen, इसको 6 कर लेंगे, ठीक है, इसको 6 कर लीजिए, ये twice of aluminium, ये twice of aluminium, ठीक है, तो जो aluminium है, वो hydrochloric acid के साथ क्रिया करके, ALCL3 बनाता है, प्लस hydrogen gas को release करता है, ठीक है, और अमलराज किसे कहते हैं, तो 3, जो concentrated, जो axial होता है, ठीक है, और जो HNA3 होता है, तो इसका 3 ratio 1 quantity में मिला कर बनाने से बनता है, अमलराज, इसे ही हम aquarasia कहते हैं, clear, तो आज की class में हमने देखा कि जब धातुएं विभिन प्रकार के, चाहे वो जल हो, या अमल हो, या oxygen हो, उससे क्रिया करके, क्या निर्मान करते हैं, तो आज की class के लिए इतना ही मिलते हैं आपसे अगले class में, thank you.